अगर आपको नया वाउचर टाइप करना है तो कैसे डिलीट करेंगे यह दोनों प्रोसेस इस वीडियो पे देखने वाले हैं तो वीडियो स्टाट करने से पहले आपसे एक रिक्वेश्ट है कि प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी तकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहें तो आप यह स्टार्ट करते हैं, आपको company open कर लेना है, open करनेक बाद आपको create में जाना है, create में जानेक बाद voucher type पे click करना है, यहाँ पे आप voucher type create कर सकते हैं, for example आप महाराश्च्रो में sale कर दे थे, अभी आप UP में भी sale करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, sale, UP करके आप एक voucher type बनाएंगे, और इसको डालेंगे sales में, select voucher type, type of voucher जो है, इसमें आपको sale कर देना है, और control ले करके save कर देना है, अब जब आप interest करने जाएंगे, मतलब आप UP में जब sale करेंगे, तो उसकी interest आपको इस वाले voucher में करना है, कैसे करना है, यहाँ पे automatically open आ रहा है, अब कैसे delete करेंगे, अब आपको अगर delete करना है, तो एक कैसे delete करेंगे, तो आज हम skept करते है, सकेब करने के बाद वापस आपको alter में जाना, basically, बट delete करने से पहले एक important बात, आपको delete तभी करना है, जब आप tally को split करते हैं, अगर आप tally split नहीं करते हैं, और हर साल की entry एक ह तो आपको delete नहीं करना है, ठीक है, अगर आप delete करना चाहते हैं, और आप tally split करते हैं, तो आप delete कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, that means अगर current year में वो transactions नहीं हो रहे हैं, तो आप उस voucher type को delete कर सकते हैं, अगर आप tally split करते हैं, तो अगर split नहीं करते हैं, तो गलती से भी delete मत कीजएगा तो आपको क्या करना है, अल्टर में आना है, अल्टर में आने बाद voucher type पर click करना है, click करने कब यहां पर आप देख सकते है, sellup यहाँ पर दीख रहा है, हम enter करेंके, Alt-D करेंगे, और enter करदेंगे, यह delete हो गया, तो कैसे आपको create करना, delete करना, I hope आपको समझ में आ गया होगा और जो important बात बताई है मैंने उस पर जरूर आप ध्यान दीजिएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले Thank you for watching, मिलते हैं next वीडियो में